कासिया ही कासिते, कासि सर्व प्रकासिका अर्थात कासी आत्मग्यान के प्रकास से जगमगाती है कासी सब वस्तुनों को अलोकित करता है जो इस सत्त को जान गया वह कासी के साथ एक रूप हो जाता है सिव की नगरी कासी में एक कहावत है यहां के हर कड़कड में संकर है, यहां हर एक कड़ में हमारे आराध्य महादेव विराजित है, आप कासी कहिए, वारंची कहिए या बनारस, यह एक सहर नहीं, एक कहानी है, यहां की मिट्टी में भारती इतिहास, संस्कृति और परंपरा छिपी हुई है, मैं विश्वित पिट्टी में जन्म लिया हूँ और इनी गलियों में पला बढ़ा हूँ और इस संस्किती को बहुत करीब से जानता हूँ कासी विस्वनात का दर्सन हो या मागंगा की भब्यारती जिसी देख के सब का मन मोह जाए और ये 84 घाट जो अर्द चंद के रूप में महादेव के सर पे विराजमान है यहां गौतम बुद्ध से लेकर आदी संक्राचार सभी को कुछ न कुछ मिला है कासी संगीत के लिए प्रसिद्ध है यहां की ठुमरी वग कजरी विस्व प्रसिद्ध है और हाथकंदा में बनार्सि साडी को कौन नहीं जानता बनार्स के रामलगर की रामलीला यूनिसको विरासत में सूचित है कासी में लोग मरने की इच्छा लेकर आते हैं और जीने की इच्छा से यहीं बस जाते है यहां मित्यू सोख से नहीं, उस्सोव से मनाया जाता है कासी हमारे सोच और संस्कृती से भी ज़्यादा प्राचीन है कासी के बारे में कहने को तो बहुत कुछ है, खत्मी ना हो लेकिन अभी यहीं पर विराम लेता हूँ हरहर मादियो